हेलो एवरीवन, मैं हूँ रूबी और आप आए हैं Taramadhu ki Rasoi channel पर। तो फ्रेंड्स, video start करने से पहले आपको अपनी कुछ मेहनत दिखाती हूँ। देखिए, आप लोगों को अट्रैक्ट करने के लिए हमें बहुत तामझाम करने पड़ते हैं। मैं यहाँ पर बाउल्स को लेकर के एक फोटो खींचना चाह रही थी, बट मेरा बीटर बार बार रोटेट हो जाता और मुझे इतनी मेहनत करनी पड़ी। video में तो करनी ही होती है, केक बनाने में भी करनी होती है और यहाँ पर थंबनेल में भी बहुत मेहनत करनी पड़ती है। तो बहुत मेहनत से हम लोग ये वीडियोस बनाते हैं। आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप पूरा video बिना स्किप किए जरूर देखा कीजिए, क्योंकि पूरे video के दौरान मैं इतनी सारी टिप्स आपके साथ शेयर करती हूँ जो कि मैं हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ बोल सकती हूँ आपको इतनी हेल्प करेगी कि आपका कोई भी स्पॉन्ज फिर गड़बड़ नहीं होगा और परफेक्ट आपको रिजल्ट मिलेंगे। और यहाँ पर आप मेरे हाथों में ना दो बैटर देख रहे हैं, एक चॉकलेट फ्लेवर है और एक वनीला फ्लेवर, और दोनों को ही एक साथ एक ही केक टिन में डाल करके एक बहुत ही प्यारा सा हम जेब्रा प्रिंट, जिसे मार्बल इफेक्ट केक भी कहते हैं, वो बनाएँगे। दरअसल मुझे एक स्पेशल केक का Order आया था, कैसे आया, क्या करना है, क्या प्राइसिंग, कैसे सेट किया, कैसे पैक किया, सारी डिटेल जानकारी आपको इस video में मिलेगी। तो चलिए video को स्टार्ट करते हैं। तो video स्टार्ट करने से पहले फ्रेंड्स, अपनी बेटी की भी एक बात मान लेती हूँ। उसने कहा कि मम्मा आप इस बर्तन को यूज करने वाली हो ना, तो आप इसको दिखाओ, बट मेरे दो हाथों में बाउल और ये बर्तन आ नहीं रहे थे, तो मैडम जी खुद आई और बोली मैं ऐसे ऐसे हिलाऊँगी और आप बाउल दिखाना। तो उसका मन रखने के लिए मैंने ये छोटी सी कुछ सेकंड की क्लिप भी शेयर कर दी। I hope आपको पसंद आई होगी। चलिए बहुत हो गया ये सब, अब video स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर आज ना मुझे फ्रेंड्स दो केजी केक का Order आया है, ड्राई केक का, और केक दोनों ही फ्लेवर में उनको चाहिए था, एक ही पीस में मतलब दोनों फ्लेवर्स चाहिए थे। तो मैं यहाँ पर ये केक टाइम का प्रीमिक्स ले रही हूँ, वनीला और चॉकलेट फ्लेवर, और इन्हीं में से प्रीमिक्स मैं अपने दोनों बाउल्स में डालूँगी। तो हर एक बाउल में हम दो दो कप ये प्रीमिक्स डालेंगे। तो वजन के हिसाब से अगर आप देखें तो 240 ग्राम मैं vanilla premix लूँगी और 240 ग्राम ही मैं chocolate flavour premix लूँगी। तो यहाँ पर दोनों बाउल्स में मैंने ये डाल दिया है। अब मेजरमेंट के हिसाब से दो दो टेबल स्पून इसमें हम ऑयल डाल देंगे। आप पिघला हुआ बटर भी डाल सकते हैं, बट ऑयल से भी केक का स्पॉन्ज काफी अच्छा बनता है। तो मैं जनरली यही यूज करती हूँ। मैं फॉर्च्यून का रिफाइंड ऑयल यूज करती हूँ। तो ऑयल डालने के बाद अब इसमें एक एक करके डालते हैं पानी और बनाते हैं स्मूथ सा बैटर। आप दूध से भी बना सकते हैं, बट पानी से भी स्पॉन्ज अच्छा और ज्यादा दिन की शेल्फ लाइफ वाला बनता है, इसलिए मैं पानी यूज करती हूँ। तो थोड़ा-थोड़ा करके ही पानी आपको डालना है। और देखिए फ्रेंड्स, यहाँ एक जरूरी टिप आपके साथ शेयर करती हूँ। जब भी आप कोई ड्राई केक बना रहे हो या कप केक बना रहे हो या मफिन्स बना रहे हैं, बहुत सारे लोग बोलते हैं कि हमारे वो चिपचिपे बनते हैं, ड्राई केक्स जो है ना वो टूटने लगते हैं। तो अगर आपके साथ भी ऐसी प्रॉब्लम आती है तो आप ड्राई केक्स का बैटर जो है थोड़ा सा थिक बनाइए, मतलब बहुत ज्यादा फ्लोइंग कंसिस्टेंसी का वो नहीं होना चाहिए। तो यहाँ वनीला बैटर रेडी हो गया है। मैंने इसमें कुछ बूंद वनीला फ्लेवर की भी डाल दी है। कलर कुछ नहीं डालूँगी, सो that white और ब्लैक का बहुत ही प्यारा सा एक जेब्रा प्रिंट मेरे केक पर आ जाए। और अब मैं चॉकलेट फ्लेवर वाला स्पॉन्ज बना रही हूँ ठीक वैसे ही। और चॉकलेट स्पॉन्ज बहुत जल्दी पतला होता है, तो इस बात का ध्यान रखिएगा, पानी बहुत रोक रोक करके ही डालना है आपको। अभी आपको पतला लग रहा है, पर दो मिनट छोड़ूँगी ना तो ये अपने आप थिक हो जाएगा। और यहाँ पर बैटर तैयार करने के बाद आपको कोई जरूरत नहीं है इस तरीके से खड़े होकर के फोटोशूट करने की, ये तो आपको अट्रैक्ट करने के लिए हमें कुछ मेहनत करनी पड़ती है, तो बस वही है।
चलिए, अब बैटर हमारा तैयार हो गया है। इनको पोर करने के लिए ये एक जैसी क्वांटिटी में गिरे, हमारा डिज़ाइन एकदम परफेक्ट निकल के आया। तो किचन में यूज़ जो ये टूल होता है ना, टूल नहीं बर्तन होता है, जिसे बोलते हैं कड़ची। तो आपके यहाँ ज़रूर कुछ ना कुछ और बोलते होंगे, हमारे यहाँ तो कड़ची बोलते हैं जिससे सब्ज़ी वगैरह निकालते हैं। तो वो मैंने दो ले ली हैं और यहाँ पर मैंने ये आठ इंची का अपना स्क्वायर केक टिन लिया है और इसके नीचे मैं ऑडी का ये जो इको बेक बेकिंग पेपर आता है, इसको इसी के साइज़ का कट करके लगा दूँगी, सो that इससे मुझे सारे फ़ायदे मिल जाए, जैसे कि मेरा केक डीमोल्ड आसानी से हो जाए, मुझे बटर वगैरह लगाना ना पड़े और मैं इस पेपर को ना रीयूज भी कर सकती हूँ वॉश करके रख करके। और सबसे अच्छी बात ये इको फ्रेंडली है। तो यहाँ पर इसके कटर की मदद से ही मैंने इसके साइज़ के हिसाब से इस पेपर को कट कर लिया है और अब मैं इस बर्तन के अंदर इसको परफेक्टली सेट कर दूँगी इस तरीके से। तो फ्रेंड्स, कुछ लोग पूछ रहे थे कि मैम आपने ये Brownie का और ये बड़े वाला स्क्वायर केक टिन कहाँ से लिया है? तो मेरे यहाँ पास में ही एक शॉप है, मैं वहाँ से लेती हूँ। ऑनलाइन परचेजिंग नहीं है, अदरवाइज मैं आपको लिंक जरूर देती। चलिए, बर्तन रेडी हो गया है, पेपर भी सेट हो गया है। अब इसके अंदर हम डालना शुरू करेंगे अपना बैटर। तो इस कड़छी से सबसे पहले मैं लगभग डेढ़ कड़छी डाल दूँगी बिल्कुल सेंटर में ये वनीला फ्लेवर वाला बैटर। और जैसे ही वो थोड़ा सा स्प्रेड हो जाए, फिर से सेंटर में डेढ़ कड़छी हम डाल देंगे चॉकलेट फ्लेवर वाला बैटर। ध्यान रखिएगा आपका जो ये बर्तन है जिसे आप डाल रहे हैं वो इधर उधर नहीं होना चाहिए। जितना सफाई से आप डालेंगे आपका केक स्पॉन्ज में डिजाइन भी उतना ही अच्छा आएगा। तो यहाँ मैंने चॉकलेट फ्लेवर वाला डाल दिया, फिर से हम वनीला फ्लेवर वाला डालेंगे और बिल्कुल सेंटर में ही आपको डालना है। और कड़छी को उठाते वक्त भी इस बात का ध्यान रखना है कि बैटर आपका कहीं भी टपकता हुआ ना जाए, क्योंकि एक बूंद भी टपकी ना तो वो आपका डिजाइन सारा खराब कर देगी। तो मैं थोड़ा सा देखिए ट्विस्ट करके इस लैडर को हटाती हूँ। तो जितना आप वनीला बैटर डालें ना, उतना ही आपको चॉकलेट बैटर डालना है। और बस इस प्रोसेस को करते जाइएगा, जैसे जैसे आप डालेंगे बैटर आपका बर्तन में स्प्रेड होता जाएगा, आपको स्पेस मिलती रहेगी डालने की। और जैसे ही आपको लगे ना आपका बर्तन लगभग आधे मार्क तक आ गया है, बस उसके बाद आपको बैटर डालना रोक देना है। तो मैं फ्रेंड्स यहाँ पर अपना बैटर अभी डाल रही हूँ, मुझे नहीं अंदाजा है कि मेरा पूरा बैटर इसमें जाएगा कि नहीं। मुझे पता है वैसे कि मेरा दूसरा बर्तन भी एक जाएगा, क्योंकि इतना सारा चार कप का बैटर इस बर्तन में नहीं आने वाला, बट अभी मैं डाल ही रही हूँ सो that ये अंदाजा हो जाए कि भाई कितना बैटर बच रहा है और उसी के हिसाब से मैं दूसरा अपना बर्तन रेडी करूँगी। तो इस तरीके से देखिए ऑल्टरनेट कलर्स की ये जो सर्कल्स बन रहे हैं ना, इससे ही हमारा बहुत प्यारा डिजाइन बनेगा। और मैंने ऐसा डिजाइन एक बार और भी अपने चैनल पर बहुत पहले शेयर किया था, लिंक मैं आपको दूँगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। बट आज ये ड्राई केक के फॉर्म में मुझे देना था, दोनों ही स्पॉन्ज आने थे, तो फिर मैंने सोचा यही एक तरीका है, बढ़िया सा डिजाइन भी बनेगा और फ्लेवर भी दोनों आएँगे। और यहाँ पर देखिए मुझसे भी गलती हुई है, एक ड्रॉप टपक गई वनीला फ्लेवर वाली, बट कोई बात नहीं, मैनेज कर लेंगे। यहीं पर मैं टूथपिक लगाऊँगी सो that design मेरा बिगड़े नहीं। और देखिए बराबर मैं बैटर डालती जा रही हूँ और अब जो मेरा बैटर है ना वो स्प्रेड भी होना शुरू हो गया है। देखिए केक के बर्तन में अभी आप इसको बिल्कुल डिस्टर्ब मत कीजिएगा, कहीं टैप करने लगेंगे तो सारा डिजाइन बिगड़ जाएगा। बस आपको डालते रहना है और जैसे जैसे आप डालेंगे ना ये आपके प्रेशर के साथ बैटर फैलेगा, बस वही आपको अपने आप होने देना है। ये देखिए, और अब जैसे जैसे अंदर आ रहे हैं ना फ्रेंड्स, तो बैटर की क्वांटिटी आपको थोड़ी कम करनी होगी। तो चाहे तो कोई स्पून ले लीजिएगा या कोई छोटा मेजरिंग स्पून ले लीजिएगा। अब देख रहे हैं मैं बहुत ही कम बैटर अब अपनी कड़छी में ले रही हूँ, क्योंकि अब रिक्वायरमेंट कम होती जा रही है। ये देखिए, और मैंने यहाँ पर कुछ भी कट नहीं किया है फ्रेंड्स, सो that मैं आपको आसानी से बता सकूँ। और बैटर मेरा स्प्रेड अच्छे से हो गया है, तो मैंने एक टेबल स्पून लिया है और उसकी मदद से अब मैं सेंटर में बैटर डाल रही हूँ। और ये टीस्पून लिया है, मतलब छोटू सा छोटू पॉइंट भी मैं बना रही हूँ। ये देखिए, तो अब ऑलमोस्ट इसमें भर चुका है, एक दो ड्रॉप और जाएगा चॉकलेट फ्लेवर वाला, और ये कंप्लीट अब इसमें हो चुका है। अब लेंगे एक टूथपिक और सेंटर से बाहर की तरफ इस तरीके से इस पे मार्क्स बना देंगे। ये देखिए, और किनारों से बाहर से अंदर की तरफ मारेंगे अभी हम मार्क्स। पहले एक बार और ऐसे ही मार देते हैं, ये देखिए इस तरीके से। और अब एक मार्क और मैं बनाऊंगी जो कि बाहर से अंदर की तरफ आएगा। ये देखिए, इससे बहुत ही प्यारा डिजाइन बनेगा, अभी आप देखिएगा लास्ट में। और इस तरीके से देखिए फ्रेंड्स, हमारा ऑलमोस्ट बैटर इसमें चला गया है, थोड़ा सा बचा है, बट मुझे चार कप प्रीमिक्स का पूरा बनाना है केक, तो मैं अब दूसरा बर्तन इसके लिए रेडी करूंगी। और इसको बिना टच किए अभी हम साइड में रख देते हैं। और मेरे पास ये रेक्टेंगल शेप का बर्तन है, क्योंकि बैटर कुछ इतनी ही क्वांटिटी का है कि ये ऑलमोस्ट इसमें लग जाएगा, तो मैंने इसके अंदर भी ऑडी का इको बेक बेकिंग पेपर लगा दिया है। और फिर से वही प्रोसेस मैं रिपीट करूंगी। सेंटर में वनीला फ्लेवर वाला बैटर इस तरीके से, और फिर चॉकलेट फ्लेवर वाला बैटर, पर ध्यान रखना है यहाँ भी कि बराबर बैटर जाए इस तरीके से। ये देखिए, और बस इसको डालते डालते फिर से वही प्रोसेस रिपीट करते हैं। और मेरा जितना भी बैटर है ना, मैं सारा ही इसमें डालने वाली हूँ। तो फ्रेंड्स, अगर आप भी होम बेकर हैं, इस तरीके के आपके पास ड्राई केक्स के Order आते हैं, तो आप मावा केक और इस तरीके के मार्बल इफेक्ट वाले केक उनको बनाकर दे सकते हैं। इससे क्या फायदा होता है कि एक ही slice में दो दो फ्लेवर आते हैं, जैसे वनीला और चॉकलेट का, और डिजाइन भी सुंदर बनती है और देने में भी ये काफी सुंदर लगता है। तो आप इसे बना सकते हैं। आपने देखा होगा मार्केट में बिस्किट और कुकीज में भी वनीला और चॉकलेट का एक साथ फ्लेवर आता है, तो हम केक में क्यों ना ट्राई करें। तो बस उसी सोच के साथ आज मैं ये रेसिपी बना रही हूँ। और जब मैंने कल Brownie बनाई थी ना फ्रेंड्स, जिनको दी थी उन्हीं को वो इतना पसंद आया कि उन्होंने फिर अपनी किसी Party के सेलिब्रेशन के लिए मुझसे एक केक बनवाए। और अभी एक Party उनके यहाँ और होने वाली है, डेट नहीं पता, और उसका भी केक मुझे बनाना है और उसका फ्लेवर वो खुद बताएंगे, और वैसे ही ड्राई केक्स होने चाहिए। आजकल नहीं फ्रेंड्स, आसपास में मेरे बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनको क्रीम वाले केक्स पसंद नहीं होते, तो उनके लिए ये ड्राई केक्स बहुत काम करते हैं। और डिफरेंट फ्लेवर्स के, डिफरेंट शेप्स के, डिफरेंट कलर कॉम्बिनेशन के आप इन्हें बना सकते हैं। ऐसा नहीं कि आइसक्रीम वाले केक में भी काफ़ी वैरायटी है, हमारे ड्राई केक्स में भी बहुत सारी वैरायटी है। और मेरे चैनल पर तो लगातार रिक्वेस्ट आती है कि मैम ड्राई केक्स बनाना सिखाइए, तो मैंने तो ये प्रीमिक्स से बनाया, आप मैदे से यानी कि स्क्रैच से भी बना सकते हैं। कल की Brownie मैंने स्क्रैच से ही बनाई थी, और आप आटे से भी बना सकते हैं। अगर चॉकलेट फ्लेवर आप केक बना रहे हैं तो उसको आप आटे से बनाइए, उससे भी काफी अच्छा रिजल्ट आता है। तो यहाँ पर देखिए रेक्टेंगल शेप के केक की भी मैंने टूथपिक से डिजाइनिंग कर ली है, हालांकि उसकी उतनी ज्यादा इफेक्टिव नहीं बनी। और अब मैं इसे अपने प्रीहीटेड ओटीजी में 150 डिग्री पर लगभग 40 मिनट्स के लिए मिडल रैक पर नीचे की रॉड्स को ऑन करके बेक करूंगी। अगर आपके ओटीजी में फैन है तो फैन को भी आप ऑन कर दीजिएगा।
और यहाँ पर देखिए दोनों ही केक स्पॉन्ज मेरे रेडी हो गए हैं। पता नहीं बाहर निकालते वक्त की क्लिप मुझे मिली नहीं, शूट तो मैंने की थी। चलिए अब इनको हल्के ठंडे में ही हम डिमोल्ड करेंगे, पूरा ठंडा नहीं होने देंगे। और मेरे पास तो फ्रेंड्स टाइम वैसे ही कम था, तो हल्के गर्म में ही मैं निकाल रही हूँ। कि देखिए कितना बढ़िया स्पॉन्ज हमारा रेडी हुआ है। और अब इस वाले को भी बाहर निकालते हैं। और वो जो दूसरा स्पॉन्ज है ना फ्रेंड्स, उसको तो आप डायरेक्ट क्लिंग रैप से रैप करके ऐसे ही सेल भी कर सकते हैं, थ्री हंड्रेड रुपीज में आपको दे सकते हैं। बट मैं यहाँ पर पीसेस कट करके इसको दूंगी, जैसे मेरे कस्टमर की डिमांड है। और ये केक स्पॉन्ज भी बाहर आ गया है। अब ऐसा ड्राई केक जब भी आप फ्रेंड्स बनाएं और आपको उसके पीसेस कट करने हो तो कंप्लीटली उसे पहले ठंडा कर लें, चाहे तो फ्रिज में दस मिनट को रख दें, तभी उसके पीसेस या स्लाइस आप अच्छे से परफेक्टली कट कर पाएंगे। और यहाँ पर किनारे का पीस तो मैं हटा देती हूँ। और अब इसके एक जैसे मुझे स्लाइसेस कट करने हैं। एक्चुअली मुझे थर्टी फाइव स्लाइस देने थे, तो उसी की तैयारी मैं कर रही हूँ। और देखिए कितना परफेक्ट डिजाइन इसमें आया है। और बिल्कुल ऐसे ही अब मैं इसमें से कुछ स्लाइस कट करूंगी और कुछ मेरे उस स्क्वायर वाले में से हो जाएंगे। तो मेरा टारगेट था थर्टी फाइव पीसेस का, अगर कुछ एक दो एक्स्ट्रा हो गए तो वो मैं रख लूंगी, बट इतने पीसेस के लिए हमें चार कप प्रीमिक्स तो चाहिए ही होगा। और यहाँ पर देखिए एक भी पीस में बड़ा छोटा नहीं कर रही हूँ, सो that जिसको भी मिले और अगल बगल वाले को अगर कम ज्यादा पीस मिले ना तो आदमी देखता है कि भाई मेरा छोटा है इसका बड़ा है, तो वो नहीं होना चाहिए। और ये हो गए इसके स्लाइस कट, लास्ट वाला भी कट कर रही हूँ और किनारे वाला मैं छोड़ दूंगी, वो थोड़ा देने में ठीक नहीं लगता है इस तरीके से। तो ऑलमोस्ट हमारे यहाँ पर ऑलमोस्ट दस पीस मेरे रेडी हो गए हैं। अब मेरा टारगेट है कि बड़े केक में से मुझे ट्वेंटी फाइव पीसेस मिल जाएं। तो चलिए इसको रखते हैं साइड में और इस केक के भी अब छोटे छोटे पीसेस कट कर लेते हैं। बट पहले नीचे वाले पेपर को जरूर रिमूव कर दीजिएगा, अदरवाइज कट करने में बहुत दिक्कत आएगी। तो ये है स्क्वायर शेप का फ्रेंड्स, मुझे रेक्टेंगल शेप बनानी होगी पहले इसकी, तभी मैं बराबर के पीसेस कट कर पाऊंगी। तो सेंटर से मैं इसको कट कर देती हूँ। और यहाँ पर कटिंग करने के लिए फ्रेंड्स कोई बढ़िया धारीदार चाकू लीजिएगा, जो ब्रेड नाइफ होते हैं आप वो ले सकते हैं। और baking के लिए किस तरीके के टूल्स हमें स्पेचुला, नाइफ्स, बीटर ये सब चाहिए होते हैं, उसके लिए आप Taramadhu डायरीज को विजिट कीजिएगा। वहां पर एक बहुत ही बढ़िया सा धमाकेदार video मैंने पोस्ट किया है इनसे रिलेटेड, तो आप वो जरूर देखिएगा। और यहाँ पर किनारे वाले स्लाइस को जब मैंने कट किया ना फ्रेंड्स, तो मुझे इसकी डिजाइनिंग थोड़ी ठीक नहीं लगी, हालांकि ऊपर डिजाइन बहुत अच्छा आया। फिर मैंने जब इसकी आधे वाली लेयर देखी ना, तब समझ में आया कि मुझे केक इस तरफ से नहीं बल्कि इस तरफ से कट करना चाहिए। तो फिर क्या था, मैंने सेंटर से फिर कट किया ताकि मुझे पीस जो है वो स्लाइस परफेक्ट डिजाइनिंग वाला मिले। और अब मैं इसको इस तरीके से कट करने वाली हूँ। तो यहाँ पर फ्रेंड्स मुझ पर टाइम थोड़ा कम था, अदरवाइज मैं इसे और फ्रिज में रखती ना तो इसकी स्लाइस और भी परफेक्ट कटते, बट फिर भी मेरा काम चल जाएगा। तो फटाफट से इन सभी के एक जैसे पीसेस कट कर लेती हूँ। और इन सब के कट करने के बाद ना फ्रेंड्स फोर्टी स्लाइस मेरे टोटल हो गए थे, तो पांच मैंने अपने घर के लिए रख लिए सो that बच्चों को दे दूंगी, क्योंकि मुझे थर्टी फाइव देने थे, एक मैंने एक्स्ट्रा खुद से ही दे दिया। तो इस तरीके से फ्रेंड्स ये सारे जेब्रा प्रिंट वाले हमारे वनीला और चॉकलेट फ्लेवर वाले ये पीसेस रेडी हो गए हैं। कहीं आपको लगे ना कि पीस कोई बड़ा या छोटा है तो आप सबको ट्रिम करके एक जैसा करके जरूर दीजिएगा। चलिए अब इसको पैक करते हैं। पैक करने के लिए मैंने ये डिजाइनर सा बॉक्स लिया है और इस पर ना मैंने एक दिन लोगो लगाया था बट वो खराब हो गया था, तो दोबारा से उसी बॉक्स को यूज कर रही हूँ। लोगो फिर से उसके ऊपर लगा दिया है ताकि वो अच्छा लगे।
और अब मैं इसके अंदर ये जो ऑडी के यूनी रैप्स आते हैं वो पेपर को सेट कर रही हूँ। और अब एक एक स्लाइस को मैं इस तरीके से रख दूंगी सो that उन्हें निकालने में भी आसानी हो और जो भी थोड़ा बहुत चूरा मेरी प्लेट में गिरा है वो यहीं पर रह जाए। तो धीरे धीरे करके सभी स्लाइसेस को मैं देखिए रख रही हूँ, सभी एक जैसे ही हैं ऑलमोस्ट, हालांकि हाथ है थोड़ा बहुत आगे पीछे हो जाता है, बट कोशिश मैंने यही की है। और फ्रेंड्स पर स्लाइस का मुझे Order मिला था तो फिफ्टीन रुपीज़ का मैंने ये एक स्लाइस दिया। तो इस तरीके से थर्टी फाइव स्लाइस का हुआ पाँच सौ पच्चीस और बीस रुपया मैंने इस डिजाइनर से बॉक्स का लिया। तो फाइव फोर्टी फाइव का मेरा ये पूरा Order था, हंड्रेड रुपीज़ मैंने डिलीवरी चार्ज लिया क्योंकि थोड़ा सा दूर जाना था। तो सिक्स फोर्टी फाइव में फ्रेंड्स ये देखिए मेरा पूरा का पूरा Order रेडी हो गया। तो आप भी घर बैठे इस तरीके से ड्राई केक से भी खूब सारा प्रॉफिट अर्न कर सकते हैं। और ऐसा बिल्कुल भी मत सोचिए कि क्रीम वाले केक्स में ही प्रॉफिट होता है, ड्राई केक्स में कम होता है। इससे भी बहुत कुछ आप अर्न कर सकते हैं, अपना बढ़िया taste अपने कस्टमर्स तक दे सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने अपना लोगो भी लगा दिया है, ये देख सकते हैं आप Taramadhu ki Rasoi का। तो फ्रेंड्स video और रेसिपी पसंद आई हो तो आप सभी से रिक्वेस्ट है video को लाइक शेयर जरूर कर दिया कीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और हाँ, बहुत सारी baking के टिप्स, baking के टूल्स, baking के इंग्रेडिएंट्स को परफेक्टली जाने के लिए विद प्राइसिंग आप Taramadhu Diaries को विजिट कीजिएगा और इंस्टाग्राम फेसबुक पर भी प्लीज प्लीज फॉलो कर लीजिएगा। और फ्रेंड्स अगर आप मेरी ऑनलाइन क्लासेस अटेंड करना चाहते हैं तो स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर कॉन्टैक्ट कीजिएगा। चलिए कल मिलते हैं, बाय बाय, टेक केयर।